मया ने सेमी तुकाई थी ये वो वन जाए हम सब उनकी पीछे-पीछे जा सकते हैं तो चलो अब कान्धा कहा है लल्ला कान्धा सच्ची में बहुत सराथियों को है वन को स्थान है क्या अकेले जाने का बहुत तंकर्ने लगो है अब इसे फिर से दंड देना पड़ेगो हुआ हुआ हे नारायन आगे तो इतना घोर घनावन है कही कच्चू हो जाए तो कही कोई पसू सामने पढ़ जाए तो इतना सा तो है तन एक में भैना लगो इसे भै कैसे लग तो रक्षा के लिए आप खोना मैया आगे आगे लल्ला पीछे पीछे तान्हा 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 प्रभू, मेरी प्रभू आ गए कान्धा काना यह आया था क्या आप सबने काना को देखो एक्या यह सुदा क्या हो गो अरे छंड बर पहले सारे बालक घर में थे मैं तने पुए बनाने के लिए गई और जब लौट के आई तो सब जा चुके थे कान्हा ना मिल रहो है काउं के सारे बालक ना मिल रहे और आपको कच्छो अंदर ही ना पड़ रहा है ना रायन आपका बहुत बहुत धन्यवाद मैंने मना किया था ना फिर क्यों आयो तु यहाँ हां मैया मैया हम सब अपने आप थोड़ी ना आये आप ही तो लेकर आई हमें मैंने क्या हूं आप हमें तो बन का रास्ता भी ना पता था हम तो आपको पीछा करते करते आये अरे पर मैं तो तुम सब को डून रही थी और पीछे पीछे आये तो मुझे रोका क्यों ना आप इन्म तो काया था मैं जब भी वन जाओ तो अपने आप मेने पीछे-पीछे आ जायो मैं जब भी बन जाओ, हूँ मेरे पीछे-पीछे आ जाई हूँ, बस? और आपने मचन भी तु दिया था, कि ऐसा करें तो आप डाट ना लगाओगी, पर आप तो मेरे पूरे गाओं के सामने कान पकड़के खड़ियों मुझसे चाला की करतू है? अब ही बतातीूं तुझे जएएँ दुझे रोक, Lalla! रोक एसटो लला पेसो दुआ लला, लूक लुल… लला, लला, लुक रोक नाना माया, फिरसर दर्ना तो घर चल बताती हूँ ऐसे अच्छा ही हो नो जो काना आपको यहां ले आयो वेंदावान आने के बाद आप दुर्बल हुईयो कि ना हुईयो आपके कानों की सक्ति अबसे दुर्बल हो गईयो शुलक्षना काकी एक बार मैं सुनाई ना पड़ा अब फिट से सुन लियो मैं मैया को ना लेकर आयो जी लेकर आये हमें लल्ला यह सुदा बालक है जे खेलने दो और वैसे भी जेस्थान सुरक्षित है किसी भी मासाहरी पसू के यहां चिन ना मिले बालकों के बाढ के बाहर ना जानो है बीतर ही खेलना कमझ में आई बात कमझ में आई काना जालो जाओ खेलो बोला बंसी बालकों का ध्यान रखना जानती है ना उसे कस्तूरी इसके पाउं एक स्थान पर टिकते ही ना है बुला बंसी है ना यहां द्रिश्ची दखाय हुए आप चलो हमारे साथ और आपको ऐसे ऐसे फूल दिखानो है जैसे आज तक न देखे होंगे चलो और आपको पता है प्रिंदावर में बहुत ही दुलला फूल मिलतो है हाँ चलो बोला दिखो ना कित तो प्यार है ना जमा करना मैया वेंदा देवी को दिया वचन निभाने के लिए एक सरारत और कंडी पड़ेगी मुझे क्या होगो क्या सोचने लगो है का ना यही किते देन हो गये हमने लुकाच्चिते का खेला खेलो है ना अरे हां यहां तो छुपने के किते सारस्थान है कर ना तो दावले हम छुपते है आज तो छुपके मुझे जानू ऐसा खाओ पर जब तक दावू है यह संभव ना है तो जाओ, फिर मैंना खेलूँगो क्यो? हर बार दाओ, मैं ही रहतु हूँ आज मैं छपूँगो दाओ लेंगे, आज की दाओ हाँ, तो ले लूँगा ऐखता है क्या मुझे? जटकी बज़ा तेही, सब को ढूण लूँगा ऐसे? हसलो हसलो अब तो सबसे पहले तुम्हे ढूण़ूँगा काना जाओ, तुम सब छुपो एक, बलराम की आखे अनेक ओ, चत्टूर वाही जो बलराम से छूप पाए जो कहा गए सारे के सारे? चिंता मती करोज सुदा जी चुपन चुपाई खेल रहे सब के सब हो देखो दस, अब बस मैं आ रहा हूँ अधिक देर तक छुप नहीं पाओगे सब एक एक करके मेरे हाथ आओगे मुझे शाक्षात दर्शन दे कर आपने मेरे उपर बड़ी कृपा की है प्रभू आपसे मेरा नाता बहुत पुराना है विंदा देवी तो फिट मिलने कैसे नाता मैं मैं कुछ समझी नहीं प्रभू आपके बारे में तो सारे जाकत को जाड़ना चाहिए महराज कैधार की पुद्री विंदा जो अपनी भक्ती से गोलो की अधिकारी बन गई थी यहाँ इस इस्थल पर अपनी तपस्या से आपने मुझे प्राप्त किया था तब यहाँ कुछ बे नहीं था ओम नमो नारायनाया आंके खोलो ब्रिंदा आंके खोलो ब्रिंदा प्रभू आप मैं तुम्हारी तपस्या से अत्यंत प्रसन्न हूँ अपनी साधना से बंजर भूमी को भी उपजाव बना दिया है तुमने रिक्त पड़े इस स्थान को हरे पुरे वन में परिवर्तित कर दिया है तुमने और अब तुम इस वन का भाग बन चुकी हो व्रिंदा और ये वन बन गया है तुम्हारा अंक अब से युग युगांतर तक ये वन और इसके निकट का शेत्र तुम्हारे ही नाम से जाना जाएगा इस व्रिंदा वन में आकर जो भी भग तुमसे आग्या लेकर तप करेगा उसका तप तुम्हारे तप की तरह अवश्य सफल होगा अब से ये वन शेत्र पूजनिय होगा प्रभू एक भाक्त को पूजे क्यों बना रहे हैं आप अब तुम केवल एक भाक्त नहीं रही व्रिंदा व्रिंदा देवी बन गई हो व्रिंदा वन की स्वामी नी व्रिंदा वन की देवी नवचन देता हो द्वापर मैं फिर तुमसे भेंट करने आऊंगा और तब तुम मेरी लीलाओं की साक्षी बनोगी आज मैं या अपना वचन पूरा करने के साथ साथ एक स्वार्ट के लिए भी आया हूँ विंदा देवी मुझे आपके आज्या चाहिए आज्या नहीं प्रभू आदेश दीजे कंज के राक्षेशों के वार्ट से वोको रार्षेओं को बहुत हानी पौचेटी मैं ना चाहता विंदा वन्ने भी ऐसा ही हो कंज के राक्षेश काओं तक पौट पाए उससे पहले की मैं यहां आपके वन्न में उनका सामना करना चाहता हूँ बस इसलिए आपके आज्या चाहिए थी मुझे ये तो मेरा परम सौभागे होगा प्रभू पूर्व काल में दिये आपके वच्चन के अनुसार मैं आपके लीलाओं की साक्षी बन पाऊंगी इत्ते समय तक एक ही स्थान में चुपने वालो मेंसे ना है काना बोला बंसी हाँ रानी भावी काना कहा है रानी भावी काना तो अभी यहीं पर था ये बिस्ट के पीछे ही चुपा हुआ था जाने कहां से लगा हुए जै बहुत उदंड होगा वजी जिसके साथ साथ आपको एक और साहिता करने होंगी मेरी काना मेरी सत्या को मेरी दिव्याता को मैया से छपाना हो आपको काना इससे बाते कर रहा था तू काना वो स्त्री कौन थी वो स्त्री कौन थी स्त्री यहां तो कोई भी नहा है पर मुझे लगो मैने किसी किसी को देखा है काना कोई थी नहां हाँ हाँ छोटी मा कौन कौन आमके छमें पर सारे होता हूँ पता नहीं चोटी मा पर जो भी थी बहुत सारी बेल और लता हैं उनके तन से लिप्टी हुई थी और उनके पाओं बिलकोल इस व्रिक्ष के जड़ों जैसे थे यह सुदा तुमने भी ऐसा ही कचु देख होता क्या मैं ठीक से तो ना देख पाई पर कोई तो थी भाबी लगतो है हमारे बलराम पर भी उजवल का प्रबाव हो रहो है मेरे लल्ला को बीच में क्यों ला रही हरी मैं बड़बोली बात नहीं कर रहा हूं छोटी मा मैंने सच्मे काना को उनसे बात करते हुए दिखा था सच्ची सच्ची बता काना किससे बात कर रहा था तू इन से इस वरेक्च से नहीं छोटी मा एक इज़ी स्थरी से बात कर रहा था मैया मुझे ना पतो द्याव किस इस्थरी की बात कर रहा है मैं तो सच्ची निसरी बात कर रहा था क्या बात कर रहा था तू देख असक्ते मते बोल असक्ते क्यों बोलूंगा मैया मैं तो आपका अच्छा लल्ला हूँ सच्ची मैं इनकी आज्या मान रहा था आज्या लेकिन किस बात के लिए अब हम गईयां को चराने यहां आएंगे ना इसी वांचर चारा काट ले जाएंगे यही पे में और मेरे सखा खेलेंगे, खाएंगे बहुत चारे अलग-अलग कारिय करेंगे तो इन सब के लिए जिन्दा बंचे आकर लेनी चाहें ना बाबा ये कहतो सीरो है तो क्या ये व्रिक्ष तुम्हे आज्या देगा? हाँ दाओ, ये व्रिक्ष इस वन का भाग है और ये पूरा वन इस व्रिक्ष का अंग है थाँ थाँ, नेरी आज्या मिल गई हो तो चले गौदुली से पहले घर पहुंचनो है चलो दाओ चलो चलो लगना कच्छो तो बचत्र था वहां पर क्या अच्छा ठीक, किसी ने कच्छो ना लिया है पर मैं कह रही हूँ, कच्छो तो गडबड है यहां यह सोधा अधिक चिंता दुख का कारण होती है जित्ता सोचोगी उत्ती ही घवराट बड़ेगी सही सोच रही हूँ मैं आपको तो विस्वास ही ना है मुझ पर पर मैंने मैंने वन में किसी को देखा था हा ना ठीक मैं कहे दे रही हूँ जी मैं अपने लल्ला को वन के निकट भी नबटकने दूँगी का ना अच्छा नहीं क्या मा सबके सामने चूटा ठरा दिया मुझे बल्राम छोटी-छोटी बाते रिदे से नहीं लगाते पुत्र छोटा भाई है वो तुम्हारा है ना आप कुछ भी कही है मा पर अब मैं काना की किसी भी बात के जाल में नहीं फसूँगा उसके कोई बूल नहीं चुपाऊंगा उसके हर कारे पर दिश्टी रखूंगा मैं और चोटी मा को सारी सुचना भी दूंगा लो कलो बात अब मैया को संभालूंगा या धाओ को मै खोलता हूं मैया नारा नारा नटावू नारा नारा नबडिमा चोटी मा मुझे आपसे कुछ बात करनी है क्या होगा वर्राम इसका अर्थ है कि दाओ कल की बात आप तक नहीं भूले इससे पहले कि ये मेरा बन जाना और भी कठिन बना दे इन्हें रोकना होगा चोटी मा मैं ये कह रहा था कि कि दाओ आथ के लिए आशन चोटी मा कल ना लो दाओ जल क्या करो एका नहा अपनी डाओ की सेवा यशोदा दोनों भाईयों में थोड़ी अनबन हुई है अब इससे सुलजाना तो इन दोनों को ही पड़ेगा चलो हम चलते हैं हाँ हाँ चलो जुचे चोटी मा दाओ यह मिठाई खा के देखो आपके लिए बच्चा के रखी थी मैंने चाटू कारिता नहीं चलेगी काना मैं सब कुछने कर रहा हूं दाओ यह तो मेरे दाओ के लिए प्रेम और समान है बड़ा प्रेम और सम्मान उमड़ रहा है अज कल का था यह जब सब के सामने मुझे जूटा बना दिया था आप सब यह आवाज सुन रहे हैं जे घुंगुरू की आवाज गईयाओं को संभालने उन्हें पंक्ती में रखने और उन्हें आगे बढ़ाने में साहिता करेगो और जे लाठी जे लाठी आपको पैदल चलने में साहिता करेगी और यदि कोई वन्य पसू गईयाओं के निगट आ जाएगो तो जे नुकीला भाग आप देख रहे हैं जे उन्हें दूर भागाने में आपकी साहिता करेगो आप सब लोग तयार हैं? आप सब लोग तयार हैं? आप सब तयार हैं शुब कामना है बोला बंसी कित्य दुख की बात है ना भाईया के गौच आरण के लिए के वलिते सही नौजवान तयार हुए जो व्यापार करके इतनिक धन्वान हो गए न उनके वालक समझते हैं कि गौच आरण उनके लिए सही कामना है उनके लिए बड़ा ही तुछ चकार है यह तो बहुत अच्छी है छोटे बाबा इसके साथ खेल लूँ हाँ हाँ क्यों नहीं यह ले देखिये मैं भी गौपालक बन दिया नाना दाओ गौपालक तो मुझे बननो है बाबा मुझे भी ऐसे डंडा दो ना लल्ला ऐसी जड़ी तो समात्त हो गई जब नहीं बनकर आएगी ना तब दूमनो तुझे तब तक तु अपने दाओ के साथ खेल ठीक है चले भीया दाओ ये गौपालक के डंडा तालीक मुझे भी तो दिखाओ एक बार तुम गउपालक बनोगे तुम्हे तो बन जाने के भी आगया नहीं है तरात हूना मेरे साथ आप मजया को बनाने में और वन जानी की आगया दिलाने में मेरी सहिता करोगे करोगे नदाओ मैं और तुम्हेरी सहिता कभी नहीं अभी तक करो दित्तो अच्छा ठीके मैं छमा मांग्ता हूं अब तो मांजाओ छोटे भाई के नाते ना कई तुम्हें तरक के नाते छमा कर दो जिसने मुझे जूता सित्या है वो ना तो मेरा मित्रा है ना छोटा भाई वैसे ये तो सत्य कहा हमारा समझ एच सखार भाई से फी वड़कर है लिखता है आपको ये समर्ण कराने का समय आ गया है दाओ दाओ आपको मुझे ये डंडा नहीं देना तो मती दो पर एक बार इसे हनबान जी की तरा पकड़ के तो देखो एक बार कंडे पे रखो तो सही दाओ और फिर एक पाओ नीचे फिर दूसरा का ऊपर रखो बल्कुल हनबान जी की तरा बल्वान दिखो गया है एसे रे दाओ हनबान जी का एक पाओ आगे होतु है एसे उन्हा दाओ छोड़ा और सा अब हाँ अफिर तक तर्सक्ले क्यों पकड़ू है क्या आपकी गदा है दाओ तंडा सोड़ी ना है आप तो ऐसे पकड़ेओं कोई लेकर भाग जाएगो अब ये हुईना बात इलकुल हनमान जी लग रहे हो पाना हो मेरा उझे दो आपका आए तब बाक्रिस लेकर दिखाओ काना काना बहुत भगा लिया काना अ मेरा डंना मुझे वापस दो नहीं तो मैं सीधा छोटी मां के पास जाओंगा और सब बता दूँगा मने समय से इन दोनों का स्वर्ना सुनाए दिया है ना जीची लगता है अन्बन सुल्जी नहीं है कई मू भुला कि तो नहीं बैठे दूना एक दूसरे से मैं देखकर आती हूँ यहां तो कई दिखते ही रहे अभी कुछी समय पहले तो खेल रहे थे बल्राम हनुमान जी की मुद्रा बनाके खड़ा था कहां गए दोनों सीधे सीधे डंडा मुझे दे दो काना छोटे वावा ने मुझे दिया है यह मेरा है तुम्हें मना कहा कर रहा हूँ दाओ निकिताओ दुलेलो अपना रंडा रुक जाओ काना क्या वादाओ तुम मुझे इतना पगात पु रहे हो अवशे तुमने कोई ना कोई योजना बनाई है पर इस बार मैं तुम्हारे जाल में नहीं पसूंगा क्या वादा उत्थक गए क्या इतना प्रयास करना है कर लो काना तर अब मैं यहासे एक तक भी आगे नहीं बढ़ूंगा तुम्हें डंडा देना तो दो या फिर रख लो क्या प्यश भी नाचानना चारे की में कल किस से बात कर रहा था काना बल रहाँ कहा है जे दुनो कहा हो तुम दुनो भाभी उन दुनो को तो वाख कि बन की ओर जाथे देखeriौ तो मैंने बन की ओर तो तुने रोका क्यू ना मुझे लगो कि आपसे आग्या लेके गए हूंगे. दोनों साथ नहीं दो थे. छे, पालक भी ना? चलो, जिच्चे. चलो. जाने से पहले सत्य तो जान लीजिये दाओ. क्या हुआ? अब तक नहीं पहचाना मुझे? श्री नाना याणा? अब स्वयम को भी पहचान लो? प्रभू, एक बात का खेद है मुझे. क्या हुआ शेश? आपने अपने अगले अवतार की घोशना कर दी और मेरे बारे में विचार तक नहीं किया. मैंने आपके राम अवतार में आपका छोटा भाई लक्ष्मन बनकर आजीवन आपकी सेवा की थी. आपकी हर एक बात मानी थी. अब आप अगला अवतार मेरे बि मैं आपका छोटा भाई बना था प्रभू. आपके पग चिन्नों पर अपने पग रखता हुआ आपके साथ चला थी. इस बार आपका बड़ा भाई बनकर एक नया अनभव पाना चाहता हूं प्रभू. तथास्तु. प्रभू मैंने तो ऐसी ही कह दिया. मेरा आर्थ वो नह नहीं कहता शेश. लक्षमन के रूप में तुमने मेरी बहुत सेवा की थी. महल, राजपत, यहां तक कि अपनी पत्नी को भी तुमने छोड़ दिया था. ताकि तुम वन वन घूमते हुए मेरा साथ दे पाऊ. इसलिए मैं चाहता हूं कि मैं तुम्हारा छोटा भाई बनकर बोश्रद्धा उसने तुम्हें लोटा पाऊं। तुम्हारी सेवा कर पाऊं। अपने चोटे भाई को प्रणाम क्यूं कर रहो है। क्योंकि यह मेरे प्रबू है चोटी माम। अरे फिर से फस्यान है। सट्यका मैं भगवान विष्णु हूं और मैं हूं इनका सिसनाग। अच्छा तो तुम दोनों भगवान जी भगवान जी खेल रहे हो। तो इसके लिए वनाने की क्या आवश्यक्ता थी। मना किया था न ये शोदा ने। बल्राम तू कान्हा के जैसे कब से होगा। ये दोनों एक से ही है ये शोदा। बहुत एकता है दोनों में। ना जिट जी। बल्राम निर्दोस है। जुसका छोटा भाई है ना। इसी का दोस है। इसी को बार-बार वन आना होतो है। पर मैया ये वन थोड़ी है। वासर वन तो आगे है ना। अच्छा। तु घर चल। मैं बताती हूँ तुझे वन कहा है। ओधंड कही का। तिल। ले बल रहा। चल। इन्हे ना गौसाला में बान देना चाहिए जिट जी। तभी रुकेंगे जे। तावू खर पहुचके डैंड मिलेगा क्या। मिलेगा प्रभू और इस पर केवल आपको ही नहीं मुझे भी मिलेगा। नटखटपन और उदंडता में बहुत कम अंतर होता है काना। और जब तक तुझे समझ ना जाता। जा। जाके उस कोने में खड़ा रहे। जेही तेरा दंड है आज। जा। मुस्कुरा क्या रहो है। चुप चाप खड़ा रहे। हाथ भीना हिलने चाहिए। तुम मेरा हाथ पकड़के क्यों खड़े हो। तुम भी गये थे ना बिना बताए घर से। जाओ। आज कानहा के साथ तुम्हें भी डण मिलेगा। जाओ। जाओ जाके खड़े रहो वाह। जब तक हम दोनों ना कहें यहीं खड़े रहना दोनों। समझाई। मया संजेव भी होने वाली है। खेलने भी जानों है। इछले अफ्तार में बनवास मिला था प्रभू। इस अफ्तार में डंड मिला है। आपका बायू बनने के लाब कम है। और हाने अधिक। यह तो तुम्हारी इच्छा थी ना सेस। अब भूल जा कि मैं तुम्हारा भगवान हू। भक और प्रभू के इस सम्मन्ती सुनेती। अब तुम्हे तब ही आएगी। जब उसके अशकता होगी। तब तक आप मेरे बड़ी भाई हो। इसलिए अब दाउची तरफ वहवार करना हो आपको। तब फिर मैं ऐसा ही करूंगा। पर उसके लिए आपको भी छोटे भाई की तरफ वहवार करना होगा। अपसे मेरी हर बात सुननी होगी आपको। क्या। जै हमारी बात ऐसे ना सुनेंगे जिची। कोई और उपाय निकालना पड़ेगो इन्हें बन जाने से रुपनेगा। ताट फटकार से भी अधिक प्रभाव नहीं पड़ेगा ये शोटा। ना इन्हें जिस बात के लिए मना करो ना जिची। ये वो ही बात सबसे अधिक करते हैं। इतना भी नहीं समझते कि हमें कितनी चिंता होती है। और ये दोनों है कि इन्हें कोई भै ही नहीं लगता। भै? पर दंड अभी सेस है। आज इस कक्च से तुम दोनों बहार ना निकलोगे। और खाने के लिए केवल फल ही मिलेंगे। मैया ने तो बात सुनी नहीं। उन्हें ने तो बस वही किया गाना जो तुमने किया था। तुमने भे तो उन्हें के बात नहीं सुनी थी। इसकर आ रहा हूं कर दियो आपने। बड़े भाईवाला ज्यान देनो। अब ये बताओं मैं इस बंद कक्ष में करेंगे क्या। हिलाने भे बार है। तुम जो चाहे करो, मैं तु सांते सु सोंगो। पुलू नास्तपत्ती, संत्री की बात मानुगी की ना। मैं तो बड़ा हूं काना। नास्तपती को मेरी बात माननी पड़ेगी। मानोगे ना नास्तपती। यह क्यासी तुह नी है। ताओ उठो ना। उठो। कित्ता सोगे। माने द्वार नहीं खोला क्या। हुआ। कार्मी नी लगाई। ना। पप्पी बीचिट कासी खादी आ रही है। खादो ने तो कुछ बीचित रही है। क्या वह काना। अंगेरे से बह लग रहा है। चिंता मत करो। बहना तुमारे साथ। तो आपको बहना लग रहू है। आप भी तो छोटे बा लखू। दाओ वह देखो छाया। जैसे कोई राक्षय शा। उसका आकड सो बढ़ता ही जा रहा है दाओ। अपने हाथ देखो छाया। यह तो सच मुच बढ़ी होती जा रही है। क्या होगा। भै लग रहो है। नाना, हम तो बस उस वीचेत्रे ध्वानी के कारण फोड़े चाकित हो गए थे। कौन सी ध्वानी। जी जी। आपको कच्छो सुनाई दे रहा है क्या। जे ध्वानी। जे तो हाओ का स्वार है। हाओ। हाओ। हाओ बहुत भैयानक जी वो तो है। अधिक तर ऐसे स्थान पे बसतो है। जहां अधिक गाओं वालों का आना जाना ना हूँ। हाँ, और तुम जैसे छोटे बालों को पर तो बहुत शीग्रे ही आक्रमन करता है ये। परिहाओ या का से आगो मैया। वन से। इसलिए इसलिए तुम सब को बन जाने से मना करते हैं हम। हम मा है ना। तुम दोनों पर बहुत अधिक प्रेम है हमें। इसलिए तुम नहीं चाहते कि कोई भी तुम्हें तलिक भी आनी पहुचा है। पर तुम दोनों यदि बिना बताय चले जाओगे तो हम कर भी क्या सकते है। हाओ का सामना करना असंभव है। इसलिए तुम्हें मना करते हैं। चिताम भी देते हैं। पर अंत में तुम्हारी इच्छा। नाना माया मुझे ना जानो गान। मुझे भी नहीं जाना। ये नारायन। इस हाओ उसे हमारे बालकों की रक्छा करना। श्री श्री नारायन। जै श्री नारायन। आज भी ना आयना। कम से कम मेरी आखी मूनने से पहले एक पार आ जाओ प्रभू। अपनी दर्शन दे दो। फिर मती कहना। कि मरने के बाद भी बुढ़्या कोस्ती रहती है। नारायन। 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 मैंने तो वरिंदावन में बहुत भीतर तलदा कर सब कुछ देख लियो है। कि कहां क्या है। ठैरो, अच्छे से बताता हूं। इस स्थान पे गौचर भूमी। और यहां पे ऐसे ऐसे सुन्दर फूलों के धेड़ सारे पौधय और रक्ष हैं। जिसकी तुमने कभी कल्पना बिना करी होगी। और यह क्या है। यह जे स्थान तो बहुत ही अद्मूत है बलराम। क्योंकि यहां पर एक से बढ़कर एक स्वादिश फलों के धेड़ सारे व्रक्ष है। बाहर बालक बन की सुभा की चर्चा कर रहे थे। और काना और उसके दाव बड़ा मन लगा कर सुन रहे हैं उस चर्चा को। बन ना जाएंगे वो। अरे पर यसोदा बाहर जाकर देखो तो सही। कितना ध्यान लगा कर सुन रहे हूँ। ऐसा लग रहो है मानो बन जाने के लिए बड़े उत्सुखू। चिंता मत कीजिये नन भया। यसोदा ने कहाना की वो नहीं जाएंगे। तो विश्वास कीजिये नहीं जाएंगे वो वन। कहना को लेकर यसोदा इत्तीन इस्चिंत। वरंधावन सच्मुट चौत कारी है। और क्या क्या है। यहां पे। ना, ना, यहां पे जाने की भी तो कभी सोचना भी मती। क्यूँ, यहां हाओ है क्या। आओ। जे हाओ क्या होतो है काना। पोटी भयानाक जी होतो है वसंता। सदे बिच्चे तुरसी जहनी करतू रहतू है। और हम जैसे छोटे बाला को वही आक्रमन करतू है। काना सत्य के रहा है। बहुत ही भयानक होतो है हाओ। होता होगो। पर हाओ से भी भयानक तो वो है जो वनके इस भाग में रहती है। कौन? जाडू वाली पूडी माई। मेरे चने की पौदों को हाथ लगाने का साहस कैसे किया। भागो यहां से। फिर से इधर दिखाई भी मती देना। नहीं तो इसी जाडू से तुम्हारी पिटाई करूँगी। दूश्ट। उद्धर निपालक। उनकी तो अलातार सुनके ही। प्रांच उचातो है काना। अरे, हमसे तो करे तो करे। वो तो अपने भगवान से भी डाट टपट के बाद करती है। किसीने मना करी है, कोई पहरो लगो है, आपको आना है तो आजो। जितनी इच्छा है, खालो आप। पर इन दूश्ट उदंडी बालकों को मती बेजा करो। ये बिना पूछे मेरे चने खा लेते हैं। क्या उनकी मईया सीचती है मेरे पोधो को। या उनके बाबक भीजवो के गए हैं। मैं अपने रक्त स्वेश से सीचती हूँ इन पोधो को, ताकि आपको इनका प्रशाद चढ़ा सकू। देखो श्रेनाराय, आप मैं जाप करने बैठ रही हूँ। जब तक मेरी अस्तियों में तनिक भी बल है। मेरी भक्ति और मेरे प्रशाद का आनन लेड़ो, जितना आनन ले सकते हो आप। बरसों से मेरा चढ़ाया हुआ प्रशाद, आप खारे हो न, आनन तो खुब आया होगो। पर फिर भी प्रभू, आप दर्शन देने क्यों नहीं आए। क्यों श्री नारायन। इस बुढिया के द्वार आ जाओगे तो के आपके चटन खिस जाएंगे। वरना आपको तो इस बुढिया को सतानो है। मैंने तो देवी सुने है। वो बुढिया माई हर समय अपने घर के द्वार पेही बेती रहती है। उसका कारण है न बसंता। उसको बिश्वाश है कि भगवान श्री नारायन आएंगे और शाक्षा तो उसके चने खा कर जाएंगे। अब तो जाना ही होगा। पूल के बुश बोली माई के निकट मती जाना। क्योंकि श्री नारायन की अतित कोई उसे फुटियाक ना स्वातो है। समझे। घूर क्या रही हो। चलो भागों यहांसे। घूर तो ऐसी रही हो। जैसे पहले कभी किसी बुढ़िया को अपने भगवान की प्रतिक्षा करते हूँ कभी देखा ना हो। ओ बुढ़िया। रहने तो सुलक्षना। नाराइन की आस में इनका मानसिक संतुलन बिगड़ को है। चलो आओ। नाराइन की आस में इनका मानसिक संतुलन बिगड़ को है। सुन लिया प्रभू। मैं आपकी भक्त हूँ। लोग मुझे विक्षिप्त और बावली समझते हैं। कम से कम एक बार, बाहली समझ कर LOOK मुझा अपने दर्शन देदो प्रभू। कम से कम एक बार, बानी समझ कर hemisphere मुझा अपने दर्शन देदो प्रभू। कहना कहां चार। किसने बुलाय के तुमे, , माहिया बुला री है दवू। पर छोटी में तो घर के पीते रहें बस बहुत होगा उखेल अब सब खाने के लिए आजाओ ना रायन ना रायन ना रायन ना रायन ना रायन क्या सोच रहे आना और सुनो किसी ने एक त्रिंट भी धाली में अनका छोड़ा ना तो देख लिए पर सब को तिखी मर्चे खिलाऊंगी आप आ क्यों नी रहें इतने स्वाजिस्ट है मेरे चने दूर दूर से बालक आते हैं इने खाने दोड़े दोड़े बस एक आपको ही समस्या है यहां आने में लल्ला आरम खाथ अभी पेट भरके खा लिया तो बूबी मैया की हरे चने कैसे खा पाऊंगा मैं तुम लोग खाओ मैं तुम सब के लिए छाच लेके आती हूँ हमारा हल्वा समाप्त दोने वाला है और तुम लोग भी आरम भी नहीं क्या का ना चिंता मत्ती करू दाओ आप अगला धिवाला खाँगे उसके पहले ही मैं पूरा का पूरा समाप्त कर दूंगो अरे वा तुम सब ने तो अपना हल्वा समाप्त कर लियो चलो आजो अब छाज लो अरे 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 भीर मत लगाओ तप को मिलेगा काना का गओ बल्रा तेरा भाई काना कहा है अबे तो यहीं था मैया सबसे पहले अपना बोजन समग प्याता उसने हादोने बाहर गया होगो काना कहा चला गया काना पोरा काना काना रोक हाओ वाला उपाई भी असपल रहो जिजी ये शोना मैया ये तो हाओ की तो नहीं है मैया ने सची कही थी मन में बहुत सारे हाओ है आपके लीला आप ही समझ सकते हैं प्रभू जो अंतर्यामी है सर्वग्यानी है वो अपने मैया के कालपनिक हाओ से भयवीत हो रहे हैं मुझे मैया की बात मानने चाहिए थी क्या तो आगू मैं परवन में और भी करनात चानों चाहिए मुझे हे नारायन तनिक भी दयाना आती आपको क्यों इतने कठोर इतने निस्टूर हो गए हो आप अब दे दो ना दर्शन इस बुढ़िया को अब आभी जाओ प्रभू मरने से पहले एक बार इस बुढ़िया को अपना मुख दिखा दो प्रभू क्रिपा करदो अपना मुख दिखा दो प्रभू ताना यसुदा पर तुम्हें तो पूरा विश्वास था ना क्यों बनना जाए हूँ तेखो जी ताना बाद में दे ले ले ना अभी साथ चल के डूढ़ो उसको काना नारायन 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 प्रतिक्षा प्रतिक्षा दर्शन दो नारायन नारायन काना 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 क्यों इतनी प्रतिक्षा करा रेवा प्रभू, आजा प्रभू, दर्शन देदो प्रभू प्रभू, आजा प्रभू, आजा प्रभू, आजा प्रभू क्या प्रभू, आजा आजाएं उधन डी, यह क्या कररे हो तुब, चाने खा गार हूं मैया मॉल यह क्या रेवा, मैया तुने आनुमती लेनी की भी आवश्चक्ता ना समझी? आपने तो कही थी वैया आके जित्ती इच्छा हो, चाने खालो, इसलिए खारो हो बावला हो गया है क्या? मैंने कब कही तुस्से? आपने तो यह भी कही थी कि दूर दूर से सब बालक दोड़े चले आते हैं चनी खाने, एक मैं ही ना आतो दूर दूर से बालक आते हैं इने खाने दोड़े दोड़े, बस एक आपको ही समस्या है यहां आने में तो बन में रहने वाल ही बुडी माई का स्वार है? कहीं काना उनी के साथ तो ना है बुडी माईया, जनी तो समाप थो गए लाइब रहो, अभी लाइब स्यांए रिश्लम, रिश्लम नरे में रिश्लम, रीश्लम, बुडी माई है मुडी माई प्रतswर peace चलो उड़ो उड़ो अटो अटो मेरे प्रभू का है रुकिये और वो चिलिया मेरी है और मैं सबका हूँ चोबिन पंच्यों को भटकते पस्वों को बालकों को निर्धानों को दिया जाता है वो मुझे ही तो मिलतो है मैया क्यूंकि मैं सब में हूँ और सब मुझे में शमा करना प्रभू स्वार्थी हो गई थी मैं सच मुझ आपकी भक्ति अनोकी है आपने स्वार्थ भी दिखायो तो अपने लिए ना मेरे लिए पर बूड़ी मैया दूसरी के साथ पाटन में ही तो सच्ची में तो प्रसन न होतो हूं मैं समझ गही प्रभू मैं समझ गही बूकी है ना तू तू भी लेले लेले आओ लेया या बैठो पर एक बात बताओ प्रभू आपने इस बूड़ीया को इत्ती प्रतिक्षा क्यूं करवाई मैंने प्रतिक्षा क्ना करवाई मेरी मैया को नाज जानते है मच्चे बात तुरह ignore करती है वो मेरी शुड़क्षा के चंटा के कारण रहे आने जाने नहीं देती है मुझे आज भी विना बताओ आयो है यहाँ मेरी मना करने के बाज भी मैया कवश्वर यह क्या सोनाए दिर है मुझे क्योंकि तेरी मईया स्वयम खड़ी है यहाँ देखो बूड़ी मईया मेरे बाबा और मईया लेने आए हैं मुझे तुझे कित्ता भी समझा लो कित्ता भी भैबीत कर लो तुस्तुन्ने वालो ना है है मेरे प्रभू के साथ ऐसो वेवार जै अनुचित है लेला ऐसे बिना बताए तुझे ना आना चाहिए था तुम सब ऐसे डाट क्यों रहे हो इने मैंने बुलाया था इने देखो मैया बाबा इन्हों नहीं बुलाया था मुझे अब आप ही बताओ यदि मैं या ना आतो तो इनका मम कितना दुखी हो जातो बहाने मती बना का ना आज के पहले तु इन बुड़ी माय को जानता भी ना था अरे लाली मैं तो इने 40-50 वर्षों से बुला रही हूं पर आ जाये हैं ये माय मेरा लला के वल चार वर्ष का है तू भी विचितर है लाली जिनका ना कोई आदी है न अंत उनकी आयोगिन रही है आप कहना क्या चाहती हो माई या सुधा एक तो ये बुड़ी है और उसरा इनके बारे में पता चलो है के इनके मांसिक स्थिती ठीक ना है या मारे काना को कोई और समझ रही है कानहा अब चल चल तो हू माया प्रभू अभी अभी तो आये थे इतने शिक्र छोड़के जा रहे हो अभी अब सच में चाहती हैं कि मुझसे दुबारा बिछड़ना ना पड़े तो आप काशी जाओ माई वहां मनी करने का खाट पर अपनी तपस्या पूर्न करो जब उचित समय आएगा तो मैं स्वयम आपको अपने आप में लीन कर दोगा और हाँ आपके यहां जाने के बाद भी आपके खेट की देख भाल होती रहेगा इसे गहवर वन के नाम से जाना जाएगा अब चल भी काना चल देख लल्ला कारण चाहे जो भी हो तुझे वन में ना अनुचिये था कारे तो तुने अनुचित करो एक आना फरंदो तेरे आने से उड़ी माई परसन्न हुई उन्हें आनन्द मिलो इसलिए तुझे ना डाट रो मैं मैया आप भी नहीं डाटोंगी ना अपका प्रुक्रोधित भी नहीं होना मुझे ना तो फिर चलो दौल लगाओ दिखती है पहले कौन घर पहुत्तो है काना काना सुनतो पाना आज ना रुकूंगा मैं पाना पाना मैंने कही रुक मैया अकेले वन के भीतर चला गयो तब भेना लगो अब हमारे साथ है तो भेबी थोरो है हाओ मैया हाओ चन्ता मती कर लल्ला कोई हाओ ना है हाओ हो तो ही ना है अब तो तु घर आ गओ है ना लल्ला अब भेबी थोने की कोई आब सकता ना है तु बैट मैं जल ले क्या आती हूँ प्रभू को भेब कैसे लग सकता है हाओ तुमने काना को वन में जाने से रोकने के लिए जे उपाय निकाला वो मुझे ना पतो था जी कि जे इत्ता भेबीत हो जाएको बालकों को भेबीत करने का जे तरीका सही ना है यह सुधा यदि एक बार उनके मन में जे भेब बैट गई तो उनका आत्मी विश्वास खो जातो है और जीवन में कच्छू भी कार्य करने से पहले उन्हें हिचक होती ऐसे बालक जीवन में पीछे रह जाते महिया बाबा होने के नाते जे अर्मारा दाई तो है कि अगर उनके मन में किसी भी प्रकार का भेख है तो हम उस भेख को निकाले और उन्हें वीर बनाए उन्हें संसार का सामना करना सिखाए आप तो समझ गई ना जी अपने बूर्ट सुधारों की में कैसे? आप हाउसे कैसे बहबित हो सकते हैं प्रभू? आप तो सभी के भैय मिटाते हैं पूरे संसार को अंदकार में ढखेलने वाले भयानक असुर हिरन्याक से भी भैबित नहीं हुए थे आप पहारा बनकर उनका संगार किया था राक्सचोक के राजा रशानन रावर से भी भैबित नहीं हुए आप प्राम बनकर उसका भी वद्ध किया था तो आप भाउस है कैसे भैबितो सकते हैं प्रभू? तुझे बचाने का अस्थान पर फिर से फसाद या दाओ बलराम ने तो प्रभू का पूरा रहस से उजागर कर दी आप यह सुधा क्या करेगी? जे जे इसने भगवान ची भगवान ची खेल के सिखो है या जे सब आपने सिखायों है? कोई भी कार्य करते समय या इसे सुलाते समय जब यह हट करने लगता है न तो मैं उसे पुराणों और उपनिश्दों की कहानिया सुनाती है इसने उन सारी कथाओं को स्मरण रखा है और आज अपने छोटे भाई का मनोबल बढ़ाने के लिए उनका प्रयोग कर रहा है इस सब देखकर तो हैं भी आश्चरे चक्यत हुए शुदा बाल बाल बजगर दाओ अच्छा यह हुआ कि मैया को कोई संदीम ही हुआ अन्य था कोई न कोई अनुखा निन्य ले ली ती आई आई मुझे समझ में आगाओ है मुझे क्या करनो है मुझे अपनी भूल कैसे सुधारनी है अपने काना को अनुसासित कैसे करनो है इससे सरारत करने से कैसे रोपनो है इससे पढ़हा लिखा के इसके सिक्छा आरब करने का समय आगव है अरे मैया भी ना अब भी तो कच्छू और सिखानो है मुझे मैं काना की सिक्छा कल किससे आरम करूँ किंती से ना वणमाना से हाँ कल मैं इससे स्वर सिखाऊंगे आ आ इए उप्व न योजना कल सुबह बना लेना यह सुधा सुझा अभी कभी न समस्ते जी योजना तो अभी से बनानी पड़ेगी न सुबह तो पढ़ाई आरम होगी का ना की यो कर लो बाट अब को पाला कब बनूंगो मैं और कैसे कर दो अभी कर दो है अभ्र्ण अभ्र्ण हाँ अभ्र्ण प्रूब्स का अर्ग, प्रूब्स कर दो दो जाए प्रूब्स विलम्ब के लिए क्षमा कीजिएगा माराज, साथ से थोड़ा ठीक नहीं था, इसलिए कुछ अवेशी, भोजन के कारण कुछ है, ऐसा क्या खालिया दुरजान, जो पता नहीं पा रहा है मेरी दुर्बलता तो एक ही है, माराज, बिठाईया, जब वो मेरे समक्ष होती है, तो रहा नहीं जाता जो सबसे अधिक प्रिये हो, यदि वही विश्व बन जाया है तो खुद की रक्षा करना कठिन हो जाता है, दुरजान सही कहा, माराज, आगे से इस्वरत जब खुद की प्रिया, क्या है, तो पता नहीं माराज, तो पता करो, तुम तुम जाओ मेरा गुप्त चरवान के बिंदावन, और पता करो, यो श्वरत अप्तार को सबसे अधिक प्रिया क्या है। पंडित वाला किसान, जिस बेश में जाना है जाओ, कि तु एक दिन के भीतर भीतर, मुझे सुचना था, किसी भी मुल्ले पर, जाओ। क्या होगो तुम सब को। प्रभू, जबसे आपने गौप आलक बनने की इच्छा प्रकट की है, हम सब के लिए एक एक शण भी काटना कठिन हो गया है। भूप प्यास सब मिट गई है प्रभू, जब आप गौप आलक बनेंगे, तो हमें आपके साथ समय बिताने का अफसर मिलेगा। बस इसी आशा में हम सब व्याकुल है प्रभू। चिंता मत करो, मैं तुम सुके साथ बहुत सारा समय बिताऊंगा। सिगरेगो अपालक बनूँगा मैं। ऑ, आ, ई, इ, उ, उ,ङ, आ, ॉ,, आ, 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 थ, आ, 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 आ. मुथ में बस और एक बात बताओ तुम वड़माला का अफ्यास करियो भी इतनी सुबा सुबा और ये क्या बना रही हूँ? अच्छुना है अरे दिखाओ नदराज वो गौसाला में आपकी आउ सकता है आतो आतो इससे पहले की काना उच्छाए मैं से इस सभी तियारिया कर लेती हूँ पहले तो सब चरा समाथ कर दिया था अब कचुना खा रही है लगतो है बन की घास का स्वाद बूलग गोए ने तब तो हमें कोचारे नारम करनों पड़े कू पर उभी इतना सरल्ला है नंदराच गोपालक कम है और गईयां अधिक है अभी कलीवन में दो गईयां भटक गई थी बड़ी कटनाई से मिली है तब तो हमें गोचारे ने के लिए नए बालकों को प्रिसिक्षन देनों हूँ ए हूना बाबा और मैं भी तो हूँ छोटे बाबा अपने डंडे के साथ तैयार उन गोपालक बनने के लिए ये अच्छे गोपालक का चिन है ना तो तुम दोनों का प्रिसिक्षन आज से ही आरम भोगो पर जे तो कुछ समय बाद भी हो सकतो है ना आप तो जानते हो आज से मुझे इसे पढ़ाना लिखाना आरम करनो है ये शोदा तो मुझे लगादा कि तुम इने मेरी तरह पुराणों की शिक्षा देना चाहती हो पर जे तो और भी अच्छा है ना जिज्जी एक बार जे पढ़ना लिखना सीख जाए तर शारी कथाएं भी स्वाइन पड़ेगो बड़ी माँ आप तो जानती हो मुझे जबी कछू नया सोस्ती है और तू सवेरे सवेरे ओड़ते ही यहां क्यों चलाए हो ताकि पढ़ाई ना आरम करनी पड़े इसलिए ना पर मैया मुझे तो पहाने मती बना चलब या सुदा मुझे सब पतो है तेरे मन में क्या चल रहो है देख जानकी काना को पढ़ाने की बाद किसी को बताने की सोच अभी मती काना तू स्नान के लिए चल मैं आते हैं चाह जानकी काना को पढ़ाने में मेरी सहायता करेगी मुझे ना वर्ण माला से आरम करनों है आज मैं चाहती हूं कि वर्ण से आरम होने वाली सारी वास्तविक वस्तु दिखा दिखा के उसे समझाओ सिग्र समझ जाएगो जैसे कर से एला समझ की भावी वन माला के सारे वन्लों से आरम होने वाले सभी वस्तु है और लिखाई पट्टी और खड़िया भी चाहिए बोला बंसी को बोल सिग्र लिया अभी लेक राधियो ताना बाहर जाने का प्रयाज भी मति करना समय व्यर्थ करना अच्छी बात ना है लला जा जा किस नान की तेयारी कर जा फेरो कहा ना वही थेरो मिल गई पहसे पंकूडी और ये मिल गई हसे घंटी अरे फोला चसोता भावी ने तुम्हे लेखल पट्य और खड़िया लाने को कई अरे ये शीख रहने जाओ तो इसने मुझे कोई और समझा बच गया पहसे बेलन कस्तूरी क्तूरी काना की पढाई के लिए काना की पढाई हाराम कर रही है हेना की इसे को बताने से अठ्थ सुन गस्तुरी। मैंने केवल तूझे ही बतायो है। किसी और को मती बताना?... चल... मैंने कीवल आपी को बताये बाबे। आपकिसी को मत बताना हां? किसी और को मती बताना तुमसल। बोथ अद्बुद होगो वे दृस। मुझे जाके देखनों चाहिए अच्छा लल्ला बता तुझे सबसे अधिक क्या प्रिय है मेरी प्यारी सी मैया मैया लल्ला तुझे क्या और कौन का अंतर पतो है कि न मैंने जेना पूछा तुझे कौन प्रिय है मुझे जे बता तुझे क्या प्रिय है ऐसी कुए बस्तू जो तेरे पास ना है पर तुझे पाने की इच्छा है लड्डू ब्रिसं के कभी बेशं के लड्डू, कभी नारीयल के लड्डू, कभी बूदी के लड्डू भूल हो गई मुझ से मुझे तेरा नाम लड्डू रखनों चाहिए था, लड्डू कहीं का, यदी लड्डू चाहिए, तो ध्यान से पढ़ाई करनी पड़ेगी, समझ आई? चुनो, तुम कौन हो जी? वो… अच्छा, भोला ने भेज़ो है क्या? लेओ, लेओ पहले तो कभी ना देखो है तुम्हें? भोला के संबंदी हो क्या? नाना मैया, ये तो मेरे संबंदी है जैसे भाई का मित्र भाई, काका का मित्र काका वैसे भी मामा का मित्र मामा हो ना? है ना मामा जी? इसे कैसे पता चला कि मुझे इसके मामा महराज कंजने भेजा है? चुपो जा, कच्छो भी बोलतो है, ये तेरे मामा ना है ये शोदा जीची और शती है का, देखो ना काटा लगगो इस में से तो रख निकाल रहा है रूख रूख जेले, इसे लगाते ही पीड़ा जट से लुपतो जाएगी जीची जीची? ये सोदा जीची? खोड़ा घी मिलेगो, मेरे आँ समाप्तो गो है ठेर अभी लएगी जेले जशोदा भावी जशोदा भावी, वो तनी खल्दी मिलेगी वो पता नी मेरे आँ कब समाप्त होगी हाँ हाँ ठेर अभी लएग जशोदा जीची? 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 वो थोड़ी दाल मिलेगी क्या? और चावल भी किसी को घी चाहिए, किसी को हल्दी, तो किसी को चावल और दाल जीची? जीची कौन सी खिचडी बना रहे हैं तुम सब मिलके? जीची? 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 बताओ भी और सची सची बोलो यह सब क्या चलो है? क्यों आई हो यहाँ? मैं बताओ मैया, यह सारी की सारी मुझे पड़ते वे देखने आई है किसने बताओ के? बाभी वो मैं रहने दो कोई आवसकता ना है मैं समझ गई जे किसकी करनी है शमात्य को बाभी वद्नमारा के वद्नों सो संबदेत सभी वस्तों यह दो ना लापाई पर इन सब को तो ले आई अब इने साथ लो और जा जा जशोदा हमें भी तो देखने दो तुम काना को कैसे पड़ा दियो हाँ और जब हम आपको समझाते देखेंगे तभी तो अपने लल्ला को पड़ा पाएंगे मा भापी मान जाओ ना मैया आपको जानती हो यह सारी कोपिया मुझे कितना प्रेम करते हैं और मुझे भी बात प्रिया है यह वो पिया भी प्रिय है इसे तु कहना क्या चाहतो है? एंट सबको यही रहने दो ना मैया इनकी और से मैं बचनने तो ही क्या कोई वपधानिय डालेंगे ना डालोगी ना? हाँ मैं डालेंगी सबके सामने क्यासे पढ़ाओंगी? हाँ जदि आपको अपने उपर विस्वासना है कि आप हम सबके सामने पढ़ा पाओगी याना तो यह बात और है हाँ क्यों ना पढ़ा पाओंगी? हाँ? अब तुम सब बैठो देखो और सीखो कि अपने लल्ला को क्यासे पढ़ाते हैं? हाँ नहीं तो बैठ जा लल्ला धेरो मैया मेरा अर्फेट गुरु माता हाँ अब बैठो या गुरु का इस्थान तो उच्छा हो तुए ना? अरे वाँ जे तो बड़ो चतुर हो गयो है लल्ला अब इससे पहले कि हम आरम करें हमें बुद्धी दाता स्री गनेश जी को स्मारन करनो चाहिए ओंग नशा नमा बस यही लीलाएं देखने के लिए तो मैं व्रिंदावन में बसा हूं काधा अब बर्ण माला अरम करने से पहले हमें विद्ध्या की देवी मया सरस्वती की प्रारतना करनी चाहिए कैसी लीला है तब हो अविश्य में जो संपून संसार को गीता के ज्यान का पाठ पढ़ाने वाले उन ज्यान स्वरूर पून अवतार श्री कृष्ण को मैया यशोदा पाठ पढ़ाना चाहती है जेना लल्ला मैया सरस्वती का मंत्र बोल पर मैया हुदे तो मुझे विद्या मिलीना है जब मिल जाएगे तो मंत्र बोल दूंगो मैं फिर से आरम होगो तेरा नटखट पना चल लल्ला मैया सरस्वती का मंत्र बोल के उनकी वन्दना आरम कर पर मैया मुझे ठीक सुस्वरण ना है कच्छू घडबड हो गई तो अच्छा ठीक है मेरे साथ बोल ओ महा सरस्वत्य नमा जो इस मंत्र का अधार है आज हिनों ने इसका उचारन करके इसको और भी अधिक शक्तिशाली बना दिया है मैं आशिरवाद देती हूँ यदि कोई मेरे इस मंत्र का उचारन करने के स्थान पर हरे क्रिश्न पुकारेगा तो उसे भी इसी मंत्र के समान पल मिलेगा अब आरम करते हैं लला जे वर्ण माला है लला पढ़ने लिखने और विद्या का आधार इसके दो भाग होते हैं स्वर और व्यंजन पहले हम स्वर से आरम करेंगे हम् आ आ आ आ य आ आ crashing ए आई, ओ, ओम, आहाँ तुझे क्यासे पतो? आप इनी तो सिखायो है माईया मैंने? कम? कल राची सिखायो राच को सोने से पहले आप यही तो बोल रूछी तुबे उठ्टे ही फिर से डौर आने लगी और तो और चांद कराने समय वे आपके मूपे यही था इत्ती तीवर बोल रही थी क्या मैं? पर अपने आप इत्ता ही सीख पाया हूं मैं इसके बाद कर ना हो तो मैंया तो क्या होगा? मैं हूना? मैं सिखाती हूं? अब बारी है व्यंजन की कर से कबूतर करी ला कर से कबूतर खर से खर्गोस खर्गोस गह से गया अरे मैं तो भूली गयो मैया को गौपालग बनने के लिए मनाना था ऐसे पढ़ाई करते रह गया तो तो गौपालग बन भी जाएंगे बल्राम इस तरह गयाओं और बच्छडों को नहलाया जातो है समझगो और बोजन चोट बाबा वो कैसे के लाते हैं चारा डालने से पहले गुड मिलानों होतो है मैं बतातो हूं जेले डाल बस अभी इसमें से चारा निकालो अब गुड ऐसे ना डालो जातो इसे पीस कर डालो जातो है इसे ऐसे पीस कर इसके छोटे चोटे टुकडे किये जाते हैं पकड और फिर इसे चारे में मिलायो जातो है हूं हो गयो जा गयाओं को खिला दें यह तो मेरे हाथों से क्यों खा नहीं रहे चोटे बाबा और गुड मिलाओं क्या ना ना गुड परियाब्त है अमें अधिक गुड भी ना मिलानों चाहिए अधिकता मानव के लिए हो चाहे गयाओं के लिए बुरी ही होती एक बार पुने प्रयास करूं लो अब खाओ बाबबा यह तो अब भी नहीं का रहा नारैनी जाने क्या हो गो है ने काना तरह ध्यान का है लल्ला गह से घर अध्भुत लीला धर की लीला अध्भुत इनके रंग स्वयम ब्रम्हा आज सीख रहे काखा गागा अंगा जाचा जाचा यहाँ टाठा टाठा ना टाठा टाठा ना बाभव बाबम्मा यह रा लव तलव्याशा मुद्यन्यशा जंत्यशा हाँ शक्र ज्यान वेक्स कुल भीकृत्श प्लाभव भीकृत्व मुद्प बात्व आप्द्याशा प्लाभव से प्लाभव